यदि आपके सर में छोटे छोटे दाने हो रहे हैं, छोटी छोटी फुंसियाँ हो रही हैं, उसमें पस जैसा बन जा रहा है, दर्द हो रहा है, छूने में बड़ी तकलीफ हो रही है, तो scalp folliculitis हो सकता है। आज इसी बारे में चर्चा करेंगे कि जानेंगे कि scalp folliculitis क्या होता है, क्या इसके लक्षण होते हैं, कैसे पता करें कि ये scalp folliculitis ही है या फिर कोई और बीमारी तो नहीं हो रही, क्या इसके कारण होते हैं, किन कारणों की वजह से ये समस्या डेवलप होती है, साथ ही साथ इसको ठीक करने की जो सबसे असरदार तीन होम्योपैथिक दवाइयाँ हैं उनके बारे में भी जानकारी दूंगा। तो डियर फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर संतोष पांडे, बहुत बहुत स्वागत है बहुत मेरे यूट्यूब चैनल पे आपका। डियर फ्रेंड्स, scalp folliculitis इसके बहुत ढेर सारे कारण होते हैं, सिंगल कोई वजह नहीं है। ये बैक्टीरिया की वजह से भी हो सकती है, कई तरह के बैक्टीरिया इसके लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। ये फंगल इन्फेक्शन भी हो सकता है, ये वायरल इन्फेक्शन भी हो सकता है, ये पैरासाइट की भी वजह से देखने को मिलता है, या फिर कोई आपके स्कैल्प में इंजरी हो जा रही है उससे भी ये समस्या देखने को मिलती है। कई डियर फ्रेंड्स, इस समस्या के लक्षणों की बात करें कि कैसे हम पता करें कि ये scalp folliculitis ही है या फिर कोई और समस्या है। इसमें यदि जिसको भी ये समस्या डेवलप होती है तो उसके सर में छोटे छोटी फुंसियाँ मिलती हैं। कई बार ये सिंगल जगह पे देखने को मिलती है, मतलब पर्टिकुलर कोई एरिया को इन्वॉल्व करती है, या फिर कई बार ऑल ओवर स्कैल्प में धीरे धीरे करके ये कवर कर लेती है। इसमें पस मिक्स दाने होते हैं, मतलब दाने होंगे उसमें पस रहता है, उसके जो रेड रेडनेस देखने को मिलती है, जहाँ से उसका बेस होता है उसमें आपको रेडनेस देखने को मिल सकती है। छुएंगे तो दर्द होगा, ईचिंग होती है, इतना सेंसिटिव हो जाता है बाल को पेशेंट छूना तक मना करने लगता है, ये कंडीशन वर्स्ट होने लगती है। थोड़ा थोड़ा स्लाइटली फीवर की भी फीलिंग रह सकती है। कई बार इसमें बर्निंग भी देखने को मिलती है, जलन देखने को मिलती है। कई बार इससे डिस्चार्ज जैसा आने लगता है, थिक क्रस्ट सी बन जाती, थिक लेयर सी बन जाती है। जो ऊचिंग डिस्चार्ज जो होता है वो वो भी थिक देखने को मिल सकता है। ये कुछ लक्षण होते हैं। इस समस्या को ठीक करने की यदि हम बात करें तो इसको इस होम्योपैथी इसमें बहुत अच्छा वर्क करती है, होम्योपैथी का इसमें अच्छा रोल है। डियर फ्रेंड्स, इसमें सबसे असरदार जो दवाइयाँ होती हैं उसमें सबसे पहली मेडिसिन का नाम आता है silicea. डियर फ्रेंड्स, silicea उस कंडीशन की अच्छी मेडिसिन है जब आपके सर में दाने हो रहे हैं, दाने में दानों में पस हो रहा है, साथ ही साथ उसमें ईचिंग हो रही है और आपकी समस्याएं डे टाइम में इंक्रीज हो रही हैं, दिन में बढ़ जा रही हैं, तो आप silicea मेडिसिन ट्राई कर सकते हैं। इस मेडिसिन की थर्टी पोटेंसी की चार चार बूंदें सुबह दोपहर शाम आपको अच्छा रिजल्ट देगी। नेक्स्ट मेडिसिन होती है Mezereum. डियर फ्रेंड्स, Mezerium उस कंडीशन की अच्छी मेडिसिन होती है जब आपकी समस्याएं रात में ज़्यादा बढ़ जाती हैं, जब आपको ईचिंग देखने को मिलती है, ईचिंग इतनी होती है कि लगे कि खुजली करके खून निकाल दें या फिर कई बार ब्लीड कर भी जाता है। साथ ही साथ जो आपकी स्किन से ऊजिंग देखने को मिलती है, ऊजिंग जो हो भी वो भी थिक ऊजिंग होती है। यदि ऐसी समस्याएं हैं तो आप Mezerium ले सकते हैं। Mezerium की थर्टी पोटेंसी की चार चार बूंदें सुबह दोपहर शाम।
नेक्स्ट मेडिसिन होती है Heper sulph. Dear friends, Hepar sulph बहुत ही टॉप ग्रेड मेडिसिन होती है। इस मेडिसिन को उस कंडीशन में लेते हैं जब उसमें पस है, दानों में पस बन रहा है और साथ ही साथ आपको पेन देखने को मिल रहा है, स्किन को ज़रा सा छूना भी बर्दाश्त नहीं हो रहा है और दाने जो हैं उनमें या फिर इस समस्या में जैसे ही हवा लगती है या ठंडी लगती है तो समस्याएं बढ़ जाती हैं। यदि ऐसी समस्या हो रही है तो आप Heper sulph यूज़ करिए, बहुत ही अच्छा रिजल्ट पाएंगे। Heper sulph की लेने का तरीका ये होता है, इस मेडिसिन की 200 पोटेंसी लीजिए, 4 बूंद सुबह और 4 बूंद शाम में लीजिए, अच्छा रिजल्ट देती है। Dear friends, homeopathy symptom based system of medicine है। ये सिम्टम्स के आधार पे होम्योपैथी में मेडिसिन का सिलेक्शन किया जाता है किसी भी बीमारी में। इसमें और भी दवाइयाँ होती हैं जो ऐसी कंडीशन को अच्छा कवर करती है, जिसमें आपका Sulphur आता है, कैलकेरिया sulph आता है, Graphitis आता है, merc sol आता है, oleander आता है। इसके अलावा भी तमाम ऐसी दवाइयाँ हैं जो इसमें अच्छा कवर करती है, जिसको हम सिम्टम्स की सिमिलरिटी के हिसाब से सेलेक्ट करके देते हैं। डियर फ्रेंड्स, बहुत ही ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन है, आप खुद भी फ़ायदा लें, अपने जानने वाले, चाहने वाले या फिर जिनको ये समस्या है उनके साथ शेयर करके उनको भी फ़ायदा दे सकते हैं। Thank you, thanks for watching.